Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों Realme ने इंडियन मार्केट में अपना एक और तगड़े Specs वाला 5G smartphone लॉन्च कर दिया है, जो कि Realme 11 pro। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme 11 pro की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये mobile इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके specifications होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.7 इंचेस के एक बड़ी एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 394 ppi होगी। अगर बात करें इस mobile के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के वेट की, तो यह mobile आपको 183 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि इन एंड फील में एकदम सुपर लाइट होगा और इस mobile का रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में एक अच्छी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी, तो कंटेंट वॉचिंग में आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस इस mobile में देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के बिल्ड क्वालिटी की, तो इस mobile में फ्रंट ग्लास होगा, बैक लेदर और फ्रेम आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। तो इस mobile का लुक और डिज़ाइन आपको एकदम सुपर क्वालिटी का देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 होगा, तो आपको इस mobile में काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर देखने को मिलेगा और ये mobile गेमिंग लवर्स के लिए एकदम परफेक्ट रहेगा, क्योंकि आपको गेमिंग के वक्त काफ़ी कम हीटिंग इश्यू इस mobile में देखने को मिलेगा और आप इस mobile में हर टाइप के गेम एकदम हाईएस्ट सेटिंग में भी खेल पाएंगे। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की, तो इस mobile में माली G sixty eight G P U आपको देखने को मिल जाएगा, तो गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको इस mobile में काफ़ी तगड़े देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में एक एडवांस प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें 100 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में एचडीआर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से फोर के टेन एटी पी और सेवन ट्वेंटी पी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फोटोज़ और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 16 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी टेन एटी पी होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में काफ़ी तगड़ी क्वालिटी का कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी 256 GB और 512 GB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो यह mobile आपको आठ जी बी और बारह जी बी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में एक डिसेंट क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और three point five M M jack इस mobile में नहीं होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस mobile में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर, कंपास जैसे ए टू जेड सारे सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे और आपको इस mobile में गायरोस्कोप का एक डेडिकेटेड सेंसर भी देखने को मिलेगा, जो कि इस mobile का काफ़ी अच्छा फीचर होगा। अब बात करते हैं इस mobile की बैटरी की, जिसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी एल एफ पी ओ बैटरी आपको देखने को मिलेगी, जिससे कि आप इस mobile को डेढ़ से दो दिनों तक बिना चार्ज कर रहे बड़े आराम से यूज़ कर पाएंगे।
अगर बात करें इस mobile के चार्जिंग की तो इस mobile में 67 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस mobile में 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर इस mobile में नहीं होगा। अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और release date की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लैक, ग्रीन और गोल्ड कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस इक्कीस हज़ार तीन सौ नब्बे होगा। अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 21 सितंबर को रिलीज़ हो जाएगा। दोस्तों इस mobile का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इस mobile का 100 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और एक फास्ट प्रोसेसर। मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका लो बजट है और आप एक अच्छा कैमरा फ़ोन चाहते हैं तो ये mobile आपके लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की। तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी एट आउट ऑफ टेन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।